Hello guys, welcome to my YouTube channel Tech Boy Mukesh. So guys, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली। फाइनली आज की वीडियो में मैं आपको लाइव प्रूफ दिखाने वाला हूं कि आप अपने फ़ोन में call announcement के ऑप्शन को अनेबल या डिसेबल कैसे करेंगे। कोई भी कॉल आएगी तो आपका जो भी नंबर रहेगा नंबर बोलेगा और नाम सेट किए हैं तो नाम भी बोलेगा। दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में फ़ोन डायलर ओपन करना है। फ़ोन डायलर ओपन करने के बाद कुछ ऐसा इंटरफेस मिलता है। राइट साइड ऊपर की तरफ आप लोगों को थ्री डॉट देखने को मिलता है। थ्री डॉट पे आप लोगों को क्लिक करना है। थ्री डॉट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आप लोगों को मिलता है setting नाम से। आप लोगों को setting पर क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग setting पर क्लिक कर देते हैं कुछ ऐसा इंटरफेस फाइनली देखने को मिल जाता है। दोस्तों हो सकता है कुछ फीचर आपके फ़ोन में अलग हों, लेकिन आपको टेंशन नहीं लेना है। दूसरा भी तरीका मैं आपको बताऊँगा। अब दोस्तों यहाँ पे दो तरीके हैं। सबसे पहला तरीका जो अभी मैं बता रहा हूँ, इसके बाद दूसरा भी बताता हूँ। आप यहाँ पे नीचे आएंगे, यहाँ पे मिलेगा caller id announcement का ऑप्शन। आप लोग caller id announcement पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अनाउंसमेंट caller आईडी नेवर है। अगर हम इस पर क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद तीन ऑप्शन मिलेंगे। ऑलवेज का ऑप्शन मिलेगा, only when using a handset और नेवर। अभी ये नेवर पर क्लिक है। अगर आप इसको ऑलवेज पर कर देंगे तो आप जो है जब भी आपके नंबर पर कोई भी कॉल आएगी तो हमेशा अनाउंसमेंट जो भी नाम नंबर है वो लेगा। इसके बाद only when using a handset पर अगर आप लोग क्लिक कर देंगे तब आप अगर ब्लूटूथ वगैरह से कनेक्ट हैं, किसी हैंडसेट से कनेक्ट हैं, तभी ये जो है नंबर का नंबर का या नाम बोलें वो अनाउंसमेंट करेगा। दूसरा तरीका, आप अपने setting में अनाउंसमेंट आईडी सर्च कर के उसको ऑन कर सकते हैं।